मैं मिनाक्षी एक बार फिर से आपके सामने अपने अगले टॉपिक के साथ उपस्तित हुई हूँ तो चलिए फटा-फट से जानते आज इस सेशन में हम किस बारे में बात करेंगे पर येस उससे पहले आप जल्दी से बताईए आप सभी लोग कैसे हैं I hope you all people are happy and healthy तो चलिए कैसी के साथ मैं आज का टॉपिक बताती हूँ अर्ली चाड़ूट पिरेड में यंग बच्चों के happiness के बारे में ही आज हम बात करेंगे जैसा कि लास्ट वीडियो में हम उनके happiness कैसे develop होती है या कौन सी चीज़ें हैं जो उसे influence कर सकती है और उसमें family का क्या रोल होता है ये during early childhood तो आज उन conditions पर हम थोड़ा सा focus करेंगे जो कि मैं समझ सकती हूँ कि आपके लिए काफी informative होगी तो इसलिए मैं चाहती हूँ I hope that you will be in the session till the end और अगर अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया है तो प्लीज जल्दी से subscribe करिए देट हमारा यह जो contact है बना रहे और आपको यूही अच्छी जानकारिया मिलती रहें तो चलिए इसी के साथ session को start करते हैं good health which enables young children to enjoy whenever they undertake and to carry it out successfully तो सबसे महत्पून condition जो होती important condition होती है बच्चे की good health अगर बच्चे की good health है तो वह children खुब जादा enjoy में रह सकता है जो भी activity जो भी चीजें वह करेगा उसको काफी enjoyfully वह कर सकता है और इस वजह से यह good health जो है happiness को develop कर सकती है या करती है हम कर सकते हैं next अगर हम condition की बात करे तो stimulating environment in which children have opportunities to use their abilities to do the maximum तो सबसे important बात होती है कि stimulating environment का होना बच्चे के लिए बहुत जरूरी है कि उसमें उसको वह opportunity मिले कि वह जो भी abilities उसके अंदर है वो उसका maximum use करके उसको fulfill कर सके जिससे कि उसको encouragement मिले और और उसकी ability और ज्यादा develop हो और उस वजह से उसकी happiness को contribution मिलेगा next अगर हम condition की बात करें that is parental acceptance of annoying childish behavior and parental guidance in learning to behave in a socially more acceptable way तो सबसे पहली बात है कि parental का acceptance is very very important अगर बच्चा annoying behavior कर रहा है तो parent के अंदर उस बच्चे को समझना चाहिए कि हाँ ठीक है उसका है annoying behavior I have to accept that और साथी साथ ये कोशिश करनी चाहिए कि हम उसको अच्छा गाइट कर सकें जिससे की वो socially acceptable behavior को learn कर सकें और वो उसी behavior को उसी तरीके से कर सकें जिससे की ऐसा करने से ये condition जो है more happiness को contribute करेगी चाहिट के life में next condition की बात करें a disciplinary policy that is that is well planned and consistently carried out this lets young children know what is expected of them and prevents them from feeling that they are unfairly punished तो सबसे बड़ी बात होती है जो भी हम disciplinary policy या disciplinary parenting style अपनाते हैं बच्चों को treat करने के लिए discipline develop कराने के लिए वो बहुत ही well planned होनी चाहिए बहुत strategic होनी चाहिए जिसे कि बच्चे को क्या है कि बच्चे का जो young children है वो यह accept कर सके और यह जान सके कि आगर यह चीज़ की जारी है यह rule बताया जा रहा है तो there is certain basic conditions behind that वो उस चीज़ को समझ सके और उसके अंदर यह feeling ना develop हो कि हम जब देखो तब unfairly punished होते हैं तो एक well planned disciplinary policy को रखना बहुत जरूरी होता है बच्चे के ज बच्चे को यह चीज़ कर रहा है तो इस पर प्राउट फील करना बच्चे को यह लगे कि हम यह चीज़ किया है तो my parents my other family members are very happy with me तो उसके अंदर क्या होता है यह happiness contribute करता है और साथी साथ जो भी है आपको बच्चे के साथ more and more time spend करना चाहिए और कभी-कभी वो जो करना चाहिए उनको करने देना चाहिए तो यह सारे जो behavior होते हैं conditions होते हैं वो बच्चे के अंदर happiness को develop करते हैं next condition realistic aspirations in accordance with their capacities हमेशा बच्चों के साथ realistic aspirations बनाना चाहिए तो यह उसको बहुत discourage करता है और इस तरह से उसके अंदर बहुत सारे negative feelings develop हो जाते हैं failure की feeling develop हो जाती है यह feeling की parents ने किसी ने भी मेरे साथ जो भी aspirations रखा I am not that much of efficient person to fulfill those aspirations correctly तो इस वज़े से बच्चा जो है unhappy रहने लगता है और बहुत सारे psychological impact भी उसके अंदर पढ़ सकते हैं तो हमेशा realistic aspirations रखना चाहिए so that children have a reasonable chance of making a success of what they undertake तो इस वज़े से बच्चों के अंदर reasonable chance बने कि वो जो है success कर सके जो भी वो करना चाहते हैं thus fostering favorable self concept और इससे सबसे बड़ी बात होती है कि उसके अंदर एक अच्छा favorable self concept develop होता है जो उसके पूरे personality को guide करता है और पूरे personality pattern को frame करता है तो it is very very important to have that realistic aspirations with the child next condition के अगर हम बात करें encouragement of creativity in play and avoidance of ridicule or unnecessary criticisms which dampen your child's enthusiasm to try to be creative हमेशा creativity को encourage करना चाहिए जो भी बच्चा अपने play में डालना चाहरा है और unnecessary criticism और radical behavior को हमेशा avoid करना चाहिए जो की बच्चे के enthusiasm जो creativity को लेकर है उसको बहुत ज्यादा deteriorate और dampen कर सकता है तो इस वजह से क्या होता है बच्चा बहुत discourage feel कर सकता है और आगे चलके वह धीर धीर अनहपी feel करने लगेगा तो हमेशा creativity in play जो भी बच्चा लाता है उसको encourage करना चाहिए और बढ़ावा देना चाहिए जिसके उसके अंदर enthusiasm develop हो next condition is acceptance by siblings and playmates playmates और siblings के द्वारा acceptance is also very very important condition so that children will develop favorable attitudes towards social activities तो इस से बच्चे के अंदर social activities वगरा को लेके एक favorable attitude develop होगा this can be encouraged by guidance in how to get along with other people and by good home model imitate तो इससे क्या होता है कि बच्चे को एक अच्छी guidance encourage होती है और encouragement मिलता है अच्छे guidance का कि लोगों के दूसरे लोगों के साथ उसको कैसे रहना है और साथी साथ जो घर में good models है उनको imitate करके भी उनको काफी encouragement मिल सकता है जिससे की उनका जो है favorable attitudes towards every people बन सके जिससे की वो आगे चलके अच्छे से adjust कर सके सभी के साथ जिससे वो happy रह सके next condition is a prevailing atmosphere of cheerfulness and happiness in the home so that children will learn to make their contributions to maintaining this atmosphere घर में हमेशा ऐसे atmosphere को रखना चाहिए cheerfulness और happiness वाला जिससे की बच्चा जब उसमें रहेगा तो वो सीखेगा कि कैसे हम खुश रह सकते हैं और उसमें वो उस तरह के atmosphere को maintain करने में अपना भी contribution देगा घर में अगर अच्छा महौल नहीं रहेगा लोग एक दूसरे से fight करते रहेंगे एक दूसरे से unhappy रहेंगे घर का महौल atmosphere अच्छा नहीं रहेगा तो ultimately बच्चा ऐसे atmosphere में खुश नहीं रह सकता और वो happiness को डेवलप नहीं कर सकता अपने अंदर इसलिए atmosphere of cheerfulness and happiness को रखना is very very important next condition is achievements in activities important to the child and valued by the group with which the child's identify तो सबसे बड़ी बात है कि achievement जो भी वो activity करता है उस activities को चाहे बाहर के लोग हो या group के लोग हो उन activities को मतलब importance देना चाहिए उस achievement को importance देना चाहिए जो बच्चा कर रहा है जिस activity को करके achieve कर रहा है वो उसको importance value देना चाहिए group के द्वारा जिससे कि बच्चे की एक अपनी identity बन सके और उसको identification हो सके कि हां मैंने यह अच्छा काम किया तो मुझे लोग identified कर रहे हैं वैली कर रहे हैं तो इस वज़े से उसके अंदर एक बहुत ही favorable attitude develop होता है और happiness को यह चीज़ें बहुत ज़्यादा contribution देती है develop होने के लिए जिससे उसकी present and future बहुत ही अच्छा हो जाता है जिससे की बच्चा अच्छे से personal or social environment में adjust हो सकता है तो यह there are these are the certain conditions which contribute to the happiness in the early childhood period in the young children so हमें इन चीज़ों का as a parents, as a peer group, as a other significant people हमको काफी ध्यान रखना चाहिए जिससे की बच्चे का present or future हम बहतर बना सकें और उनको support दे सकें so I must think you get the good information with this video and if you like it please give one like and if till now if you haven't subscribed my channel please subscribe it and thanks for watching my video I'll be there with in front of you with my next video with a great information so till then take care good care of yourself bye